असाथ बैपारियों का मेटर है, विवाद है, नगर पंचायत एक तरीके से मनमाना थे साथ बैपारियों के पेड़ पर लाद मारते हुए, एक ब्यक्ति को लाब पहुचा रहा है, जो कि कहीं न कहीं मानवता को सर्मसाल कर रहा है, आपने किन तत्यों के अधार पर उसको रास बैपारी हमारे भी हैं, लेकि अगर हम चाहें तो रास्ता बंद करने का अधिकार हमारे पास नहीं है, नीजी जमीनों को पर लिया जिला के विल्थरा और में मौदूद हूँ, और विल्थरा और नगर की एक घटना, जो कि इस समय शर्चा का इसे बने हुई है, अब भी आ पास में ही स्टेट बैंक, सेंटरल बैंक और ब्रोदा बैंक का कैमपस है, जो सीड़ी आप देख रहे हैं, वहां से लोग कैमपस में परिविस करते हैं, और एक बीच में आप रास्ता देख पा रहे हैं, जो आठफूब का रास्ता है, राहूल मेटकल स्टोर भी आपने द में मौझूद थे, उस समय नगर के वेपारी, जो पूरु चेर्मन परत्यासी, जो बहुन नराण है उनके पती, परिविन नराई जी के साथ तासिल में मौझूद थे, उनके द्वारा जो हमें बताया गया, कि नगर पंचायत ने उस जगह का आवंटिन किसी को कर दिया है, जब की बरसों से वह रास्ता रहा है, वहां से लोग आते जाते रहे हैं, उसके पीछे साथ-एक दुखाने हैं, दुखनदार उसका परयोग करते हैं, सेडी है, जिसके जरी है लोग उपर जो है जा सकते हैं, और साथ में बढ़ोदा बैंक के कैमपस में जाने का भी यह सु बताया गया कि उन्होंने HDM बेल्थरा रोड को एक पत्रक दे करके उनसे न्याय की मांग कि इए उन्हें अप्लिकेशन दिया है अप्लिकेशन देने वालों में जहां परविड निया है बुक्ताजी है तो वहीं दूसरा आप्लिकेशन राहूल मेटिकल इस्ट्रूर के मालिक राहुल गोड के द्वारा भी दिया गया है हमने आज यो से जो हमारी बात नहीं होगाई थी तो यो से बात करना इस मामले में जरूर था क्योंकि जिस तरह से जो है दिख रहा है कि यो को निर्देश किया है यो का कहना है कि आवँटन किया गया है ऐसे बताने में वह मर दिखे उनका कहना था, उनका जो है क्या कहना है उसे आगे हम आपको जो है दिखाएंगे वीडियो के लाश्ट में उससे पहले जो लोग इस संबंद में जिनका जो है कहना है कि एक ब्यक्तिकोलाग पहुचाने के लिए रास्ते को जो है बंद किया जा रहा है साथ आठ दुकानों को जो नुक्सान पहुचा जा रहा है उनकी बातें आपको सुनाते हैं सबसे पहले आप आउना नरायन के पती प्रविन नरायन को जो सुने उनका जो है क्या कहना है जी मैं प्रवीन नरायन हूँ और नगर सेवक हूँ मैं जन सेवव हूँ और यहां पर मैं आज असील में अपने आया हूँ एक जनहित के कारी हेतु आया हूँ चुकि हमारे समक्स बहुत सारे बैपारी है और कुछ अपनी दुकानों पर है इस वक्त चह-साथ बैपारी ओं का मैटर है विवाद है नगर पंचायत एक तरीके से मनमाना धं से 6-7 बैपारी ओं के पेट पर लाट मारते हूए एक व्यक्ति को लाब पहुचा रहा है जो की कहीं न कहीं मानवता को सरमसार कर रहा है हम ठीक है, हम किसी को बैवस्ता देते हैं, उसकी पेट पालन का जरिया एक बनाते हैं, दुकान देते हैं, कुछ भी करते हैं, उनको एक जरिया देते हैं, लेकिन हम 6-7 बैपारी या 6-7 बैपारी वेक्तियों के पेट पर लात मार कर उसको बैवस्ता नहीं दे सकते हैं, लेकि पीछे की दुकानों के लिए है और साथ में वही बगल से होकर बैंक अब बढ़ोदा और तमाम सेंट्रल बैंक को रस्ते जाते हैं गलियां जाती है आम आदमियों के लिए सहूलियत है वहाँ पर और वह रस्ता जब से मैं हो समाला हूं पैदा होने के बाद से जब से मेरी दिमाग काम कर रहा हूं तब से मैं देख रहा हूं वह रास्ता ही है और आज मौझूदा आलाद में भी उसमें नगर पंचायत का इंटरलॉकी में भी तो आम जन के लिए सहूलियत को देखते हैं और रास्ता छोड़ा गया है और रास्ता अब अगमान है तु जारी भी है अब यह है कि नगर पंचायत दिनेश कुमार गुपता ने जो कि सवाजद है और चेर्मेन प्रतिनीदी है वो क्या कर रहा है कि अपने किसी एक खास बेखती को लाप होचाने के लिए जो कि यहां के पत्रकार भी है दैनिक जागरन के पत्रकार है विजय मदेशिया उनको द सब्सक्राइब सब्सक्राइब करने हैं चाहिए कि शरका किसी ढब टूकर प्रस्ती में दुख में शुक्राइब सकता धुस को दुकान आप बता रहे हैं और आज 2024 है चुनावचार संहीता भी चल ला है इस समय किस तरह का उस पर कभजा दिलाने की कोशिश की जा रही है तो आपने जो इस संबन में यू से बात करने की कोशिश की यू से हमारी वारता नहीं हुए लेकिन स्चो महोदे का यू से वारता हुआ था म अपने नाम से दिया हुआ है कि छह साथ ब्यक्तियों के पेट पर लात मार कर या उनका रास्ता बंद करके आप इसको रोकें तो उन्होंने कहा कि कहीं ना कहीं मुझे उनकी बातों से लगा कि एक पक्सी कारवाई चाहते हैं वो कहीं ना कहीं उनकी जो गतिविधियां लग से मिलकर वो कुछ गलत तरीके से मनमाना धन से कारे कराना है कि 2021 का अवंटन है 2024 में क्यों आप कपज़ा दिलाना चाहते हैं यह सवाल आपने किया होगा मैंने जब संबंदित जो करमचारी वहां बैठे हुए थे और सचो मोदे को बता रहे थे कि 21 का अवंटन है 2024 में हम इस करमचारी से पूछा कि आपने किन तत्यों क्यादार पर उसको रास्ते को बंद करने का अधिकार प्राप्त कर लिया है चुकि रास्ता नीजी हो चाह सरकारी हो रास्ता अगर दसकों से आवागवन है तो हम बंद नहीं कर सकते हैं पहली चीज आपने किस अधिकार से कह दिय जुकान दे देगे कुछ तुरह ने नहीं कभी। फृ必ällen đangaráता एंडरोंग दोपतफों. इतवीस संवीरके लिख में हैं. उसके अपनी बात रख रहा हूं और बस और आप से जाधा सब्सक्राइब संदा कहां गया, यह तो मनमाना आप कह रहें कि हम वही कराएंगे, तो माप कीजिए कि मनमाना होने नहीं दिया जाएगा, किसी भी हाल में नहीं होने देंगे, रास्ता हमारे पास भी है, नीजी जमीने हमारी में हजारों बैपारी हमारे भी हैं, लेकि अगर हम चाहें तो रास्ता करके ने को दुकान बना सकते हैं बना सब्सक्目 क्ज और § पर कि को साम परफ्र से तो अगर पंचायक्झेर यह सब्सक्राइब करें लिए फीर में आपके से मुझ आप अपने संबध में सर्य चुनाओं ने बहस्त है और पर वलिया गया हुए है पता नहीं देर सभेर रात आये वो जो भी आये तो मेरी वारता हुई फोन से मैंने परस्नली उनसे डायेक लाइन पर बात की और उन्होंने संतुस्ती भरा जवाब दिया मुझे अपने इस टेनों से रिसीब करने को कहा मैंने इस टेनों अजे जी को म मार है सरकारी अस्पताल के जश्ट बगल मेरी दवा की दुकान है राहूल मेडिकल इस्वर के नाम से जी मैं बचपन से ही अपने दुकान से जश्ट बगल की जो इस पेस है मैं बचपन से ही उस चीजों को देख रहा हूं पहले मटी का हुआ करता था कुछ साल पहले इंट सेमेंट का इंट्रलाकिंग आज 10 सालों से मैं देख रहा हूं। इस ने करया आपने करया था। इंट्रलाकिंग जो है दिने शेमेंट के द्वारा करा गया था। तो उसको कल हम लोगों को सुचना मिली कि आज 9-10 बजे के आसपस में इसको कबजा किया जाएगा। तो जैसे हम लोगों को सुचना मिली तुरंत हम लोगों ने अप्लिकेशन लिख करके जनीद में सेडे एजडियम महदे को रिशीप कराया। कल रात 8 बजे के आसपस में। फिर यहां से हम लोगों ने अप्लिकेशन दिया। उसके पहले इन लोगों ने हम लोगों के खिलाफ आनावसक तरीकी से अप्लिकेशन दे चुके थे। यह बाूंडरी नहीं नहीं और रेरे video, कभजा नहीं होने दिर रहेए इस तरह का प्रक्राण क्योंकि उनका गतन ये भी था कि हमारी पहले से गुम्ती वहां है और जिके मरमत करानी है वहां अल्डेडी इंटरलाकिंग है जब इंटरलाकिंग है तो मरमत किसी इस की अब कराएंगे जैसे क्या है उन्हों ने जो अप्लिकेशन दिया था विजय मदेशिया ने उन्होंने लिखा था कि हमारी वहां गुम्ती आवंटी थे और मैं उसके मरमत ये तुझ जब गया तो वहां राहुल गूंड जी ने और एक और व्यक्तियों का नाम लेग उन्होंने का है कि उसको गुंदई के दम पर रोकने की कोशिश करी। मेरा सवाल यह है उस क्रॉस कोश्चनिंग में कि अगर आपको गुंटी आवंटी ते है वहाँ पर गुंटी होनी चाहिए ना। वहाँ तो मौझूदा इंट्रलोकिंग वाला रस्ता है और यह इंट्रलोकिंग प्रमाट दे रहा है कि हम रास्ता हैं। कहीं दिसा ब्रहमित करके या अपने सक्ती का दुरूपयोग करके चुकि और अपने सक्ती का दुरूपयोग करें उनके साथ नगरपंचायद के अध्यक्स जो प्रतिनितिय तिनेश कुमार गुपता वह भी असथ्त्या का दुरूपयोग करना चाहरा है लेकिन मैं आशवसन बते हैं न प्रशितेता हैं कि सरकार की ब只是 कसा देता हूं कि सरकार और बृब्ष्चाचार she also मैं सारा लें खटाALK-पैरीकन घड़ा हूं एक जंसेवकिर रूप मैं हु हमेशा रहूं गा आपने दोनों लोगों को सुन लिया दोनों लोगों का यह कहना है कि हर हाल में वहां किसी तरह की कोई दुकान की अवंटन नहीं होना चाहिए और नहीं वहां कभी कोई दुकान थी नहीं अब जो है वहां दुकान बननी चाहिए तो इस संबन में जब हमने यो से फोन पर वार कि उनका जो है आपको पच्छियों में दिखा पाता उनकी बाइट ले पाता लेकिन उनके जवारा जो बताया गया कि दो साल जो पहरे दुकान आवंटित हुई है और रहा सवाल जो वहां दुकान इस समय किसी तरह का निर्मार करने का तो अचाप संगीता लागू है तो वहा अगर रास्ता है या साबित होता है तो वहां किस तरह का निर्मार नहीं किया जाएगा अब देखना होगा कि समय को जब इस जो वहां और यो आते हैं अधिकारी बल्थरा रोट उनके जवारा उच्यांश की बात क्या बात जो है सामने निकल करके आती है अगर हमें कुछ जानकारी मिलती है तो हम आपको जरूर बताने की कुशिस करेंगे लेकिन दर्सकों से आप उस जगह को देख पा रहे हैं आपको क्या लगता है कि क्या किसी एक ब्यक्त को निजी लाप के लिए वह जगह अवांटित करना सही है दूसरा सवाल यह पहुंचता है कि अगर यह कई साल पहले जो अवांटिन हुआ था तो आज इस पर जो कब्जा दिलाने इस जरू को बताएं बारत मीडिया के लिए ओपी सिंग के साथ सब्वीर आहमेद की रिपोर्ट पने रहें बारत मीडिया साथ